डेड़पुल एक ऐसा क्यरक्टर जो सूपर हीरोज के साथ साथ विलेंस की टीम में भी रह चुका है इसलिए जब ये फाइनली MC मैंटर होगा तो विल्कु सस्पेंस भरी घड़ी होगी क्योंगी हमें नहीं पता ये किसकी साइड रहेगा यानि डेड़पुल की सूपर हीरोज और विलेंस दोनों के साथ ही फाइट हो सकती है जहां गुस्तो इसकी बूरी तरह पिटाई कर देंगे लेकिन कुछ की नाक में ये खुद दम कर देगा सो ये किन-किन कैरेक्टर्स को हरा सकता है आज हम ये बात नहीं करेंगे बलकि इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि एमस्वी के कौन-कौन से ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो डेड़पुल को पूरी तरह मार सकते हैं यानि पूरी तरह जहां ये वन-on-one बैटल में अगेंस्ट ह के सारे पाफुल के खिलाफ चाहिए फिर वह विलेंस हो या फिर सूपर हीरो सबसे पहले तो हमें डेड़पुल की एविलेटी को ही तेख लेना चाहिए क्योंकि उनके बगैर आगे बढ़ने का फायदा ही नहीं है तो सूपरहुमन स्टेंथ स्टैमिना रिफ्लेक्स इस पाफुल के खिलाफ से रखने का लॉजिक बनेगा पर फिर भी हम कॉमिक्स की तरह एक्स्टीम भी नहीं जा सकते क्योंकि हम अभी तक पता नहीं है मुवीज में उसकी हीलिंग करने की एक्सेंट कहां तक है पर मेरे पास यहां पर एक जबाब है लाइव एक्शन अगर उस हमारी मेजर फायर्स पे जिनने मैंने बढ़ते हुए पावर लेवल के हिसाब से रखा है पहले नंबर पर आएंगे हमारे बिना पावर्स वाले सूपर हीरो लाइक हाओ काई ब्लैक विडो फैलकन ओकोई शूरी वगएरा बगएरा और भी बहुत से हैं लेकिन सबको बना सकता है यानि शूरी इसे इनफ टाइम दिया जाए तो यह डैटपुल को मारने का इंतिजाम कर लेगी जा फाइट बिना प्रपेरिशन के हो तब उसे मारना पॉसिबल नहीं है यानि शौर्ट टम में अपने फाइटिंग एक्स्पीरिंस के बेसिस पर बिना पावर्स तो यहाँ पर लेवल थोड़ा आप हो जाता है क्योंकि यह सारे किल करने में माहिर तो हैं ही लेकिन साथ ही इनके पास डैटपुल के लेवल के राउंड के स्ट्रेंथ और स्टैमिना भी है यह उसे पूरी तरह मार तो यह भी नहीं पाएंगे लेकिन डैटपुल के लिए इने खत्म करना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि कैप्टन अमेरिक और बकी के पास सूपर सोलजर सेरम की एविलेटीज प्लस उनका फाइटिंग एक्सपीरियंस है जो बड़े बड़ों के चक्के उड़ा चुका है और उपर से हमें यह भी पता है कि अपने हीलिंग फेक् से एक्सप्लोइट नहीं कर पाएगा मतलब ब्लैक पैंथर चाहिए तो कितने भी टाइम के लिए डैटपुल के अगेंस्ट रह सकता है अगर उसके खाने पीने वर एक दो नंबर जाने का इंतजाम हो जाए पर मरेगा उससे भी नहीं थर्ड पर आते हैं हमारे गाड़ीज गैलेक्सी के काफी स्ट्रॉंग मेंबर्स इसे चोड़ कर यानि गमोरा नेबुला ड्रैक्स गूट एंड रॉकेट स्टार लोड को वी रखी लेते हैं उस कितनी बेज़ती क्यों करनी तो यहां गमोरा और नेबुला दोनों ही एलीन्स हैं यानि नॉमल केस में भी एक इंस बूमन कहा जाता था जो अपने किसी भी मिशन में फेल नहीं होते थी और अगर फीर्ट की बात करें तो इस तरह के भारी भरकम कैनन को उठा चुकी है वह इनके फार इंपक्ट को जहलते हुए जो बैटल शिप पर लगने के लिए बने थे तो वहीं एक बॉम प्लास जो कि कि लिए रोक लेंगी बड़ उसे मारना इनके बस की बात भी नहीं है अगर ड्रैक्स की बात करें तो उसकी स्किन काफी ज्यादा हाड है इसमें कोई दो राय नहीं है लेकिन इसका फाइटिंग स्टाइल डैडपुल के अगेंस्ट इसे मुश्किल में डाल देगा वहीं र हरा तो सकते हैं पर वह भी गुरूट की डालिंग को अपनी कटाने से असानी से काट सकता है वहीं डैक्स की गाजर मूली की तरह हालत हो जाएगी जो कटने को रैडी हो क्योंकि बहुत बचकानी तरह लड़ता है यह तुम जानते हो मतले हैं यहापर डैडपुल का हारना ए स्पेशल नहीं कर सकता और उपर से यह है भी एक हिउमन यानि यहाँ पर भी सिर्फ डैडपुल को हराया जा सकता है बट उसे मारना पॉसिबल नहीं है फोर्ड नमर पर आते हैं हमारे एक्चुल पावर्स वाले सूपर हीरो यानि यार्ड मैन थौर वेजिन कैप्टन माव ऐसा क्यूं कहा सोच रहे होगे तो बता देता हूँ डैडपुल एक काफी रेकलेस बंदा है पर उसे पता है वो मरेगा नहीं इसलिए अपनी सुइसाइडल हरकतों से वो इंदीन कैरेक्टर्स को उड़ाने की कोशिश करेगा जो फिजिकल डैमेज के लिए सबसे जादा व बिजली में पके चिकन की तरह बना देगी जिसे खाना कोई पसंद नहीं करेगा इसके बाद आन्मेन का मार्क 3 आर्मर ही तिना क्यापेवल है कि डैडपुल उसे हराने की सोच भी ना पाए तो अब देखते हैं इन मैसे कौन से ऐसे क्यारक्टर्स हैं जो डैडपुल को कर सकती है कि वह पूरी तरह जलके राख ही बन जाए वहीं वांडा मैक्सिमों भी ऐसा कर सकती है अगर वह अपनी पावर को अच्छी से स्थेमाल करें तो वहीं एंट मैं के लिए पॉसिबल हो सकता है विकाज उसके पास में पार्टिकल से लैसी मेले वाली चक्रियं थी ज के लिए डर्ट पुल जैसे करेक्टर को पूरी तरह मारना दो स्पैल्स का काम होगा अब आते हैं हमारे इससे भी उपर के लेवल के करेक्टर पर जिन्वें मोस्टली पाफुल विलेंज ही शामिल होंगे लाइक थैनोस ब्लैक और मैलकित रोनन दाक्यूजर काइसीलियस है एल्ट्रोन लोकी किल्मोंगर और पाफुल क्यरक्टर लाइक ओरिन दोर्मामू इगो लिविंग प्लैनेट वाइड में दिखा वो मैटर खाने वाला मॉंस्टर ही हूँ रिमेंज और वॉचर अब यहां चीज़े काफी बदल जाती हैं क्योंकि इन सभी क्यरक्टर के पास पावर्स काफी अलग अलग टाइप की हैं जा सबसे पहले आते हैं जिनके पस सिर्फ फिजिकल कैपिविलिटीज ही है यानि बिना किसे स्पेशल वेपन या इंफिनिटी स्टोंस के डेड़पुल को मारना नहीं हो पाएगा रोनन दैक्यूजर के इल्मोंगर इन दोनों की होड थी कि उसके जैसे एक्सपेरिमेंट से बने एक बंदे ने पांच लोगों को वेपराइज कर दिया था ना बात करते हैं हेला मैलके थन लोकी की सो यहां हैला को थो हमने ऐसा कुछ करते नहीं देखा है कि उसने किसी को वेपराइज या डिसिंटीग्रेट कर दिया हो ब इनके पास ब्लैक होल ग्रेनेट्स भी थे वहीं लोकी वी थोर को साम में बहुत कोछ बना चुका है हम मूवी में यह सुन चुके हैं मतलब मैलकित के लिए डैडपल को पूरी तरह मारना डायरेक्ट अपनी पावर से हो जाएगा पर लोकी डैडपल को मैजिक से कुछ चोटी नहीं है क्योंकि ओडिन बेचेक में डाउन ग्रेड हुए हो बट फिर वी वह काफी पाफुल थे इसके लावा इगो दे लिविंग प्लैनेट एक सेलेस्टिल रह चुका है जो बैसे पूरे युरिवर्स के प्लैनेट्स को मारकर टैरफॉर्म करने वाला था दोर्मामू भ तक के सबसे पाफुल कैरेक्टर्स की तरह शो किया गया है जहां उसके टीविय के ओफिस में इंफिनिटी स्टोंस तक काम नहीं करते थे पर अब रही वाचर की बात वेशको अल्टरन से हारने वाला था बट फिर वी वो डैडपुल को रियालेटी से ही रेज करने की पाव पाई